गुलबर्गा शहर के सब्तागिरी होटल में हुए सिलेंडर बलास्ट हासे में बुरी तरह जलने से मलिक करजुन नामी एक नोजवान की मौत हुई है कल याने 21 जुन को सुबा 6 बज़े के खरीब सब्तागिरी होटल में सुबा का नास्टा और स्वीट बनाने के वक्त सिलेंडर बलास्ट हुआ जिसमें कुल 11 होटल के करमचारी बुरी तरह जलकर जखमी हुए है जिसमें आज मलिक करजुन नामी एक नोजवान की मौत हुई है और दीगर लोग जिन्देगे और मौत से लड़ रहे है मलिक करजुन गुलबर्गा शहर के वाट नमबर 19 कीबेन कॉलेज रोड धिपना हकीम के खरीब का रहने वाला था और घर में माबाब और दो बहने रहती हैं जिनके लिए मलिक करजुन ही कमाई के जरिया था इंतिकाल के बाद घरवालों से मिलने गुलबर्गा डीसी फौज़ा तरणुम डिस्टिक इंचार्ज मिनिस्टर प्रियांग खरगे मेडिकल एजुकेशन मिनिस्टर डॉक्टर शेंपर का इस पार्टिल मलसी जग्देव कुतितार पुलिस कमिशनर चेतानार आईपियस पुला चेर्मेर मजार अलम खान के अलावा एरिया कॉर्पेटर गोस मत्यमोडर दिगर कॉंग्रेस लीडर्स और एरिया के जिम्मेदा मेड़ है आज यहां पर वाड लंबर 19 में जो हकीम तिपड़ना के रोड पर एक नौजवान बच्चे का जो होटल में सिलेंडर बलाश्ट होने के वज़े से जो डेड हो गया है यहां पर माई वाड लंबर 19 का कर्पोर्टर और तमाम मेरे साथी यहां पर आकर देखे देखकर यह आशोशन दिया और साथ में हमारे जो इंचाज इस्टीक मिनिस्टर है जो पिरंग खरगे साहब शन परकाश पाटिल साहब और हमारे मलसी और जगदे गुतेदार साहब मजारालम कान साहब और डी सी मेडम और यस्पी साहब तमाम डिपार्टमेंट के तरफ से भी सोब लोग आये थे आकर आली जनाब पिरंग खरगे साहब अपनी जानिब से जो घर में एक मा और एक बेटा था और दो बैणे और एक बाप घर के खर्च के लिए कोई दूसरे नहीं थे ये एकी बच्चे के उपर सारा परिवार चलता था इसके मद्दे नजर रखते हैं आली जनाब पिरंग के जानिब से भी इंशाला आगे कुछ करूँगा ना कहते हुए पिरंग साहब और शन्परकर पाटिल साहब तमाम लोग आकर यहां पर अर्ती की ये पूजा करकर यहां पर चले गए हैं मैं अपनी जानिब से जितना हो सके कोशिश करके इन घरवालों को जितना हो सके उतन मैं हेल्प करूँगा इंशाला डीसी मेडम ने भी ये कहा है ये क्योंकि कमाई का कोई जरिया नहीं था ये एकी बच्चा था और किरे के घर में थे ये लोग डीसी मेडम भी ये अश्वशन दिया है मैं कुछी दिनों में जो ना जल से जल इनको एक मकान के लिए भी जो है आपलेगर के एक मकान दिलातों बलकर ये अश्वशन दिया है, कमिशनर साब भी दिया है, मैं इंशाला ताला मैं अपनी जानीब से भी इस कारवाई को फालो में रहूँगा जहता को सके जल से जल पूरा कराने की कोशिश करोंगा इंशाला लाँ